दोस्तों welcome to our channel. तो नोटिस जारी हो गया है SSC MTS के लिए। बाकी जो नोटिस आएगा वो 22 तारीख को आ जाएगा आप लोगों को, जैसे इसमें लिखा हुआ है। मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा, कितनी फॉर्म फीस है आप लोगों को पता ही है, हंड्रेड रुपीज़। पूरा फॉर्म का syllabus क्या है, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और हाँ, एक बात और बोलनी थी कि current GK से रिलेटेड कुछ वीडियोस आने वाली हैं। आप अगर उन वीडियो को देखते हैं, चार से पाँच मिनट की एक वीडियो होगी तो निश्चित तौर से आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है इस समय current GK का बहुत ज़्यादा रोल हो गया है, चाहे SSC का एग्ज़ाम हो चाहे रेलवे का एग्ज़ाम हो। तो अब ज़रा तैयारी लग के की जाएगी। तो उसमें क्या है कि आप लोगों के लिए जीके की वीडियोज़ प्रोवाइड की जाएंगी। जैसे कि आप एक वीडियो देख सकते हैं, एक वीडियो डाली हुई है चैनल पे, इसी अंदाज में और भी वीडियोज़ आएंगी, तो उन्हें देखना ना भूलें। तो सबसे पहले बात करते हैं dates of submission of online application की। तो बाईस चार दो हज़ार उन्नीस टू उनतीस पाँच दो हज़ार उन्नीस लास्ट डेट जो है उनतीस पाँच है, और last date of making payment की इकतीस है, और last date for payment through challan की एक तारीख है चालान के थ्रू, और date of computer based examination, ये देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ ये है आपके लिए कि टीयर वन की डेट, टायर वन की डेट भी दी हुई है कि डेट क्या है आपका दो अगस्त 2019 से 6 सितंबर 2019 तक आपका होने वाला है एग्ज़ाम। उसके बाद डेट ऑफ टीयर सेकंड की दे रखी है एग्जामिनेशन, जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा सत्रह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को ये पेपर होगा। तो SSC ने इस बार सारी बातें बता दी हैं, तो आप लोगों को किसी भी बात का कन्फ्यूज़न नहीं रखना है। आगे बात करते हैं क्या क्या डिटेल्स दी हुई हैं। तो vacancies will be determine is due to course, updated vacancy will be uploaded on the website of commission. तो वो बोल रहे हैं कि जो वैकेंसीज की डिटेल है वो पूरी वैकेंसीज आपको अपलोड कर दी जाएगी, या अपलोडेड है, सॉरी अपलोडेड है या अपलोडेड तो है, लेकिन उन्होंने बोला है कि टाइम टू टाइम उसे अपडेट किया जाएगा। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं उसमें अपडेटेड जो आएंगी वैकेंसीज उसके बारे में बताएंगे, और अगर इसमें दी हुई है तो इसमें भी देखेंगे। रिजर्वेशन वगैरह का आपको पता ही है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि क्या क्या एज लिमिट रखी गई है, तो वो आप लोग देख सकते हैं। अट्ठारह से पच्चीस साल एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस तक आपकी होनी चाहिए। किसके लिए? Candidate born the age limit for the post as per the recruitment rules of various user departments are अट्ठारह से पच्चीस साल। ठीक है, तो कैंडिडेट बोर्न not before दो आठ उन्नीस सौ चौरानवे के लिए है, और दूसरी पोस्ट एक और पोस्ट होगी कोई इसमें अट्ठारह से सत्ताईस साल उसमें मांगी गई है, और कैंडिडेट उन्नीस सौ बयानवे से पहले दो अगस्त उन्नीस सौ बयानवे से पहले का नहीं होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन का आप लोगों को पता ही है। और इसके बाद हम जो इम्पोर्टेंट बात करेंगे syllabus के बारे में बात करेंगे।
कि syllabus क्या है। आप लोग वैसे तो जानते ही हैं सभी लोग syllabus, syllabus वही है। और हाँ, ये जो है एग्जामिनेशन सेंटर्स की सिटी हैं, आप लोग देख लीजिए। सीआर रीजन में, सेंट्रल रीजन में जो है कौन-कौन सी जगह पे सेंटर बनाए जाने हैं, आगरा, गोरखपुर, इलाहाबाद, कानपुर, मेरठ, लखनऊ, मुरादाबाद, बनारसी, ये सारी चीज़ें दिखाई हुई हैं यहाँ पे। ऐसे ही ईस्टर्न रीजन में है और इसके बाद मध्य प्रदेश में है, नॉर्दर्न रीजन में है, सारी रीजन का दिखा रखा है कि सेंटर कहाँ कहाँ होने वाले हैं। स्कीम ऑफ द एग्जामिनेशन की बात कर लें तो आप लोग पता ही है कि दो, दो फेज़ में ये एग्ज़ाम होता है। फर्स्ट फेज़ में क्या होगा यहाँ पे हम देखेंगे तो ये देखिए आप, टायर वन में क्या है, पच्चीस पच्चीस मार्क्स का ये सीबीटी होने वाला है, आप लोगों को सबको पता ही है। तो यहाँ पे देखिए 25 मार्क्स की आपके पास इंग्लिश आएगी, 25 की रीजनिंग आएगी और 25 की न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और 25 की जनरल अवेयरनेस। ये देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात जो ये है, आजकल सारे एग्ज़ाम जो हैं वो फोकस कर रहे हैं जनरल अवेयरनेस। ये मतलब वो नहीं है, आजकल हिस्ट्री ज्योग्राफी का जितना पोर्शन आता था उससे ज़्यादा कहीं पोर्शन आजकल जो आपको देखने को मिल रहा है तो वो है करंट अफेयर्स का। इसके बाद पेपर फर्स्ट हो जाएगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही रहने वाले हैं, निगेटिव मार्किंग वन बाई फोर की होती है जो आप लोगों को पता ही है, SSC वन बाई फोर की करता है, रेलवे वन बाई थ्री की करता है। आंसर कीज भी प्रोवाइड की जाएंगी, वो ठीक है। फिर उसके बाद आपको शॉर्ट एसे, लेटर, इंग्लिश और in any language included in the eighth schedule, मतलब ये जो एसे वगैरह लिखने होंगे ये किसी भी लैंग्वेज में लिखे जा सकते हैं, जो अपनी 22 भाषाएं जो दी हुई हैं हमारी 8वीं अनुसूची के अंदर, आप लोग देख सकते हैं जाके कि किसी भी लैंग्वेज में 30 मिनट्स का होगा और 40 मिनट मिलेंगे जो कैंडिडेट <clears throat> इसमें कोटा ले रखा है जिन लोगों ने। Paper second will be descriptive type in which the candidate will be required to write a short essay or letter in English or any other language. तो आप लोग पता ही है जैसे रेलवे के पेपर अदर अदर लैंग्वेज में दे सकते हैं, इसी तरह से यहाँ पे आप जो एसे है वो किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। Paper second will only be qualifying nature and is intended to test elementary language skills in view of categorization of the post as Group C and in view of the job. तो तुम्हें पता ही है ये ग्रुप सी की पोस्ट है और इन्होंने बोल दिया है कि पेपर जो सेकंड है वो क्वालिफाइंग इन नेचर है। Paper second will be held only for those candidate who meet the cut off prescribed by the commission in paper first. Different categories, different categories की जो कट ऑफ लगेगी उन्हें जो क्लियर करेंगे उसके लिए ये सेकंड वाला पेपर होगा। syllabus के बारे में बात कर लेते हैं तो syllabus आप लोगों को दिख ही रहा होगा यहाँ पे।
मतलब MTS की जॉब है तो ये मत समझो कि सीजीएल लेवल की तैयारी होगी, इतना तगड़ा कुछ नहीं होता है इसमें, ठीक है। तो जैसे इंग्लिश का syllabus दिया हुआ है, candidate understanding of the basics of English language, its vocabulary, grammar, sentence structure, synonym, antonym and its correct uses etcetera, and writing ability would be tested. तो राइटिंग एबिलिटी तो आपको पता ही है। तो ये सारी चीज़ें, जनरल इंटेलिजेंस वगैरह का syllabus आप लोगों को पता ही है, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड नॉर्मल रहना ही है। जनरल अवेयरनेस की बात कर लेते हैं जो इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है। Question will be designed to test the ability of the candidate's general awareness of the environment around him and its application of society. Question will also be designed to test knowledge of current events. सीधा सीधा मैं अगर सच में बताऊं तो आप लोग जाके रेलवे का अगर जीए वाला पोर्शन देखोगे तो यही लाइन एज it is इन्होंने लिख रखी है, क्योंकि टीसीएस पेपर बना रही है और टीसीएस ही रेलवे के पेपर्स करा रही है। तो आप लोग टीसीएस के पैटर्न को फॉलो करो और टीसीएस का पैटर्न अगर फॉलो करना है तो जो जीके की वीडियोस आएंगी आप लोग देखना, बिल्कुल वहां से ही क्वेश्चंस पूछते हैं। अगर आपका एक एक नंबर भी बढ़ता है, दो वीडियो से एक मार्क्स मिलता है, चाहे एक वीडियो से दो मार्क्स मिलते हैं, किसी भी तरह से अगर आपको एक एक मार्क्स ही जोड़ना है, क्योंकि जो कट ऑफ में जाते, जो कट ऑफ से बाहर होते हैं बच्चे, वो वहीं जाके गिरते हैं कि साहब मैं एक नंबर से रह गया, दो नंबर से रह गया। तो बात वही है कि वहाँ वो वाले जो मार्क्स हैं एक दो नंबर, वो आपको ऐसे ही खींचने पड़ेंगे, चाहे इधर उधर से करके आपको नोट्स बनाने हैं, कहीं यहाँ से देखो वहाँ से देखो, कुछ भी करो, आपको नोट्स बनाओ, लास्ट टाइम उन्हें रिवाइज करो, ठीक है। तो जीए का सेक्शन जो है वो आपको बहुत अच्छे से करना है और आप लोग देख सकते हैं कि पूरा का पूरा वही चीज़ कर दी है इन्होंने जो आप लोग रेलवे में देख रहे थे। यहाँ पर लास्ट में भी पढ़ लो चाहे आपकी, आ, लास्ट में लिखा हुआ है the test will also include the questions relating to India and its neighbouring countries, specially to sports, history, culture, geography, economics. ये सारी चीज़ें इन्होंने दी हुई हैं, तो आप लोग देख सकते हैं। बाकी तो जो इम्पोर्टेंट बातें थी वो सब हो चुकी हैं और प्रेफरेंस एंड स्टेटस ये तो पता ही है। अच्छा, प्रेफरेंस भी देने के लिए आ गया है क्या? स्टेट्स, यूनियन टेरिटरीज। अच्छा जी, the candidate selected through this examination will be posted in different minorities and अच्छा जी, department, ministries and departments, officers of the government Indian union territories, the candidates are required to give the preference of. अच्छा जी, हाँ, तो रिक्वायर, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत अच्छी बात है कि अगर आपको प्रेफरेंस भरवाई जा रही है कि आप लोग ज्वाइनिंग कहाँ चाहेंगे, जैसे रेलवे प्रेफरेंस भरवाता है, तो इसी तरह से आप लोगों को यहाँ पे प्रेफरेंस के लिए इन्होंने बोला है, आप लोग इसे ध्यान से पढ़ लेंगे, ठीक है। तो ये सारी डिटेल थी जो आप लोगों को बतानी थी। बाकी जो जीके की वीडियो आने वाली है उन्हें देखना मत भूलिएगा। और सबसे पहले आप लोग ये ज़रूर देख लें कि हाँ भाई यहाँ से जीके पढ़ के फ़ायदा होगा या नहीं होगा। उसके लिए मैं वीडियो का नीचे एक डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दूंगा, उस वीडियो को लिंक पे जाके क्लिक ज़रूर से ज़रूर करें और वो वीडियो ज़रूर देखें, उससे आपको अंदाज़ा होगा कि हाँ हमें क्या मिलने वाला है। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जल्दी से जल्दी अपडेट पाने के लिए, और notification बेल आपको पता ही है, उसके बारे में बताने की तो ज़रूरत है नहीं। चलो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।